तो दोस्तों, भारतीय वायुसेना के प्रमुख यानी कि we are Chaudhary sir ने नई दिल्ली में एक इवेंट को एड्रेस करते हुए कुछ बड़ी जानकारियों को यहां पर दिया है और हमारे खास हथियारों को लेकर के काफ़ी ज़्यादा बड़े खुलासों को यहां पर किया गया है। तो आमतौर पर कुछ लोगों के लिए ये एक समस्या हो सकती है, कुछ लोगों के लिए ये पीआर गेम हो सकते हैं और कुछ लोगों के लिए सीक्रेसी हो सकती है कि भारत के अंदर हमारे जो हथियार है तो इनको लेकर के हमारी सरकार और हमारी जो सेनाएं है इनके द्वारा ज़्यादा बातचीत नहीं की जाती है, जिसके कारण कहीं ना कहीं कुछ लोगों को ये लगता है कि यहाँ पर हमारे जो पीआर गेम्स हैं ये थोड़े से डाउन है। कुछ लोगों को ये लगता है कि ये एक समस्या है जिसके कारण जनता के पास प्रॉपर जानकारी नहीं पहुँच पाती है और कुछ लोगों को ये लगता है कि ये सिक्योरिटी यानी कि सीक्रेसी को मेंटेन करने के लिए किया जाता है। तो ये तो लोगों का अलग अलग ओपिनियन है, लेकिन अब फाइनली भारतीय वायुसेना के प्रमुख ने ये डिक्लेयर कर दिया है कि हम डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम और हाइपरसोनिक वेपन सिस्टम में अच्छी खासी डेवलपमेंट को कर चुके हैं और इनमें से कई सारे सिस्टम को फाइनली भारतीय सेनाओं ने डिप्लॉय भी कर दिया है। तो ये अपने आप में एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जिसके बारे में भारतीय वायुसेना के प्रमुख ने यहाँ पर डिक्लेयर किया है। तो अगर आप हाइपरसोनिक वेपन्स के मामले में बात करते हैं तो अब आप सब लोग कहेंगे कि हमारे पास कौन से हाइपरसोनिक वेपन्स हैं, हम तो अभी के लिए अपने HSTDV को डेवलप कर रहे हैं जिसके माध्यम से हम एक स्क्रैमजेट इंजन को बनाएंगे, इसके बाद में उसका इस्तेमाल करके हम ब्रह्मोस टू मिसाइल को बनाएंगे जिसको हमारी सेनाएं 2025 से लेकर के 2026 तक टेस्ट करेगी और 2027 से लेकर के 2028 तक ही उसका इंडक्शन पॉसिबल हो पाएगा। लेकिन दोस्तों ये बात आप सभी की बिल्कुल सही है कि हम हाइपरसोनिक वेपन्स को अब तक तैयार नहीं कर पाए हैं, लेकिन इससे पहले हम शौर्य मिसाइल को इस्तेमाल करते हैं जो कि हाइपरसोनिक मिसाइल्स की कैपेबिलिटीज़ के साथ में आती है। इसी के साथ में हमारी सेनाओं के पास में कई सारी ऐसी मिसाइलें हैं जो कि पाँच मैक से ज़्यादा की स्पीड को हासिल करने में कैपेबल है। इसके बाद रही बात यहाँ पर डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम को लेकर के, तो ये एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेगमेंट है जिसके बारे में हमारी सरकार या फिर सेनाओं के द्वारा काफ़ी कम ही बात की जाती है। लेकिन हम कई प्रकार के डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम को डेवलप कर रहे हैं, यहाँ तक कि पीएम मोदी जी की सुरक्षा में इनको कई बार डिप्लॉय भी किया जा चुका है और ये सॉफ्ट किल और हार्ड किल दोनों को करने में कैपेबल है। और डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम यानी कि Dews के मामले में भारत ने अब तक जो डेवलपमेंट की है ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है। यहाँ तक कि जो छोटे डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है उसके ऊपर हम अच्छी खासी डेवलपमेंट को कर चुके हैं और इसमें हमारे ये जो डेव सिस्टम है ये काफ़ी ज़्यादा मैच्योर भी हो चुके हैं। लेकिन इसके बाद हम दुर्गा टू नाम के एक बड़े डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम के ऊपर भी काम कर रहे हैं, जहां पर बताया जाता है कि इसकी रेंज लगभग 25 किलोमीटर के आसपास की हो सकती है, जिसमें ये बड़ी मिसाइलों, मोटार और जो ड्रोन्स हैं उनको टारगेट करने में कैपेबल होगा और इसकी जो पावर है वो लगभग 100 किलोवाट के आसपास की होगी। इसी के साथ में हम इससे लगभग पाँच गुना ज़्यादा ताकतवर बड़े डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम को भी डेवलप कर रहे हैं, जिसको हमारी सरकार के द्वारा मेक वन कैटेगरी में डाला गया है। यानी कि इसके लिए सेवेंटी परसेंट जो फंड्स हैं ये खुद हमारी गवर्नमेंट के द्वारा दिए जाएंगे और थर्टी परसेंट जो फंड है ये खुद की इंडस्ट्री यानी कि जो प्राइवेट कंपनी यहाँ पर सिलेक्ट की जाएगी उसको लगाने होंगे। तो इससे ओवरऑल काम करने का जो तरीका है वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल हो जाता है और इसी मॉडल को अपनाते हुए दुनिया भर की जो कंपनियां हैं ये अपने हथियार और जैसे कि फाइटर जेट है इनको डेवलप करने में सक्षम रही है। तो भारत भी अब कहीं ना कहीं अपने देश के अंदर ये जो सिस्टम है इसको काफ़ी ज़्यादा आसान करने की कोशिश कर रहा है। इसके बाद में यहाँ पर हमारा जो बड़ा डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम होगा जिसको मेक वन कैटेगरी के अंदर डाला गया है, तो इसकी जो पावर है वो साढ़े तीन सौ से लेकर के 500 किलोवाट के आसपास की होगी और इसके अलग अलग वेरिएंट यानी कि land based variant, air variant और साथ में जो नेवल वेरिएंट है इनको भी बनाया जाएगा। और हमारे प्रोजेक्ट 18 क्लास के जो नेक्स्ट जनरेशन के डिस्ट्रॉयर होंगे तो वहाँ पर ये एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वेपन रहने वाले हैं। तो लैंड बेस्ड वेरिएंट और साथ में नेवल वेरिएंट को बनाना ये काफ़ी ज़्यादा आसान है, लेकिन वहीं पर अगर आप एक फाइटर जेट के लिए डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम की बात करते हैं तो इसको बनाना ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि सबसे पहले तो आपको इसका जो साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा करना पड़ता है जिससे कि फाइटर जेट इसको लेकर के उड़ सके और साइज़ छोटा होने के कारण इसमें एनर्जी को स्टोर करने की जो कैपेबिलिटीज़ हैं ये भी थोड़ी सी कम हो जाती है, जिससे कि लिमिटेशन के कारण आपको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंसी से काम करने की आवश्यकता पड़ती है। तो हमारी वायुसेना के लिए जो pod based direct energy weapon system बनाए जाएंगे तो ये डेफिनेटली हमारी कंपनियों के लिए एक काफ़ी ज़्यादा मुश्किल टास्क यहाँ पर रहने वाला है। लेकिन इसी के साथ में भारतीय वायुसेना के प्रमुख ने ये बात भी यहाँ पर बोली कि भले ही हम इनके मामले में अच्छी खासी डेवलपमेंट को कर चुके हैं, लेकिन हमको अवॉक्स और जो फाइटर जेट है इनके मामले में भी जो डेवलपमेंट है इसको काफ़ी ज़्यादा तेज़ करना पड़ेगा, जिससे कि हमारे जो प्रोजेक्ट है इनको टाइमली भारतीय वायुसेना अपने बेड़े के अंदर इंडक्ट कर सके। और भारतीय वायुसेना ने भी कहीं ना कहीं हमारे फाइटर जेट के लिए थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई है कि हम जो प्रोटोटाइप होंगे इनको काफ़ी कम समय के साथ में टेस्ट करेंगे और इसके अलावा जो प्रोडक्शन है वो दो हज़ार अट्ठाईस या फिर तीस के आसपास से शुरू होकर के एक से लेकर के दो साल के अंदर ही इनका इंडक्शन कर लिया जाएगा। तो डेफिनेटली भारतीय वायुसेना ने भी अपने काम करने का जो तरीका है इसको और ज़्यादा सिंपल करने की कोशिश की है, जिससे कि हमारी कंपनियों को यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आसानी रहे। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।